18-24 वर्ष की लड़कियों को बेवजब्रम रहता है कि उनकी खूबसूर्ती के पीछे लड़के दिवाने रहते हैं। साइकोलोजी के अनुसार 90% लोगों का प्यार कभी सफल हो पाता है। जब वह किसी की रूपरेखा देखकर नहीं, उसका आचन देखकर या व्यभार देखकर उससे त्यार करते हैं। सभी स्त्रियां अपनी गर्म और उत्तेजित योनी को थंडा करने के लिए उंगली डालती है। पुरुषों का लिंग स्त्री की योनी में तब प्रवेश नहीं करता, जब योनी जी का आकार छोटा हो। एक स्त्री ऐसे पुरुषों के साथ हमेशा सेक्स करेगी, जो उसकी योनी की गर्मी को जल्दी शांध कर देगा। साइकोलोजी कहती है कि लंबे समय तक सेक्स ना करने वाले लोग खुद को अकेला महसूस करते हैं। साइकोलोजी कहती है जो पुरुष बड़ी उम्र की महिला के साथ संभोग करता है, वह बहुत जल्दी बुढ़ा हो जाता है। जब पुरुष स्त्री के निप्पल को अपने दांत से काटता है, तभी स्त्री की योनी बहुत ज्यादा उत्तेजित हो जाती है। महिलाओं को सेक्स करने के लिए सिर्फ एक कारण की जरूरत होती है, लेकिन मर्दों को बस एक जगह की। प्यार करने पर दिमाग में रोमैंटिक मूड पैदा होता है, जो व्यक्ति को शांत, खुश्मिजाच, एनरजेतिक बना देता है। साइकोलोजी कहती है कि औरत के साथ के पेड़ सेक्स करने से स्खलन बहुत देर से होता है। एक महिला को संभोग के समय असली आनंद तब आता है, जब पुरुष उसकी योनी को अपनी जीव से चाटता है। संभोग करते समय हमेशा ध्यान रखें की स्त्री के स्तनों को दबाएं और उनके होठों पर किस करें। ऐसा करने से स्त्री को सेक्स करते समय चरम सुख बहुत जल्दी प्राप्त हो जाएगा। साइकोलोजी के अनुसार लहसुन में प्यास का रस मिलाने से और उसे अपने लिंग पर मालिश करने से आपका लिंग एक महीने में 10 इंच लंबा हो जाएगा। जो महिलाएं 30 सब्ताह तक लगातार केसर के चार वेशों का सेवन करती हैं वह संभोग का आनंग ज्यादा लेती हैं। कोई भी औरत सुभा के समय संभोग करना ज्यादा पसंद करती हैं। जब एक महिला की संबंध बनाने की इच्छा होती है तो उसका तात्मान सामाने से अधिक हो जाता है। मर्ग संबंध बनाते समय रोशनी पसंद करते हैं जबकि एक औरत अंधिरा पसंद करती है। 94% महिलाएं अपनी गर्दन पर किस करवाना पसंद करती हैं। एक स्त्री को संभोग की इच्छा बढ़ती है तो उसके स्तन कड़े हो जाते हैं। किसी लड़की के गुफा में लिंग डालने से पहले उसके संत्रों को मसलना चाहिए। पुरुषों के उपर बैठ कर अंदर लिंग डालना स्त्री के लिए सुख़द होता है। किसी स्त्री को किसी पुरुष के साथ संभोग करना प्यार बढ़ाने का एहसास होता है। स्त्री के उत्तेजित हो जाने पर लिंग का दर्ध सौ गुना तक बरदास कर सकती है। ज्यादा तर लड़किया बड़े लिंग वाले पुरुषों की और अधिक आकर्शित होती है। एक पुरुष का लंबा मोटा लिंग स्त्री की अंदर गहराई में जाने पर दर्ध देती है। संभोग के समय स्त्री की यौनी मूल आतार से आठ गुना ज्यादा पैल सकती है। महिलाएं यौन संबंध बनाने के लिए आलोचना या शर्मिंदगी से कभी नहीं डगती है। एक स्त्री सेक्स करते समय अपने साथी के लिंग से बंधा महसूस करती है। बार-बार संभोग करने से निकलने बाला बीरिस्त्री को कमजोर बना सकती है। शादी में सेक्स की कमी आप दोनों को अविबाहित महसूस कराएगी। जिन औरतों ने अनेक पुरुशों के साथ सेक्स किया हो। वह सेक्स को महत्वपूर्ण तो मानती है। लेकिन ऐसी औरतें अपने पार्टनर से कभी भी पूरी तरह संतुष्ट नहीं हो पाती। प्यार घावनाओं का सैलाब है। इसे समझना उतना ही कठिन है जितना की मानव मस्तिष्ट को। जब हम किसी की तरफ प्यार से देखते हैं तो हमारे पलत पैल कर चौड़े हो जाते हैं। साइकोलोजी के अनुसार जब आप अपने आप से बात करते हैं तो आप वास्तव में अपने आपको चालाक बना रहे होते हैं। साइकोलोजी के अनुसार अन्यव्यप्ती की आंतरिक अंदरुनी चीजों या बातों को जानने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि उसे उनसे संबंधित राजवाली बाते बताएं साइकोलोजी के अनुसार यदि आप सुभ़ परियाप मात्रा में पानी पीते हैं तो आप दिन भर अधिक प्रशन और अधिक उर्जावान महसूस करेंगे